नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। ED के सवालों का जवाब देने के लिए कल Arvind kejriwal ED के सामने पेश होने वाले हैं। जी हां, बड़ी खबर यह आ रही है कि Arvind kejriwal से ED शराब नीति मामले में पूछताछ करना चाहती है। इससे पहले आम आदमी पार्टी के दो बड़े नेता संजय सिंह और मनीष सिसोदिया भी शराब नीति मामले में ED के सवालों का सामना करके जेल जा चुके हैं और अब क्या आगे आगामी जो नंबर है वो Arvind kejriwal का लगा हुआ है। आपको बता दें कि Arvind kejriwal के खिलाफ 23 दिसंबर को ED ने तीसरा समन जारी किया था और उस समन को जारी करने के बाद ED यहां पर Arvind kejriwal से पूछताछ करना चाहती है। आपको बता दें कि 10 दिनों के लंबे विपश्यना शिविर से Arvind kejriwal वापस आ चुके हैं। इसके अलावा Arvind kejriwal ने दिल्ली में हुई राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में कहा कि देश की गरीब जनता कोई की जो भलाई करता है उसको जेल में जाना ही पड़ता है। हमने दिल्ली के लोगों को मुफ्त सुविधाएं दी, मुफ्त बसों में यात्रा दी, इसके अलावा जो चिकित्सा सुविधाएं थी वो मुफ्त में उपलब्ध करवाई जा रही हैं और दिल्ली के लोगों को फ्री बिजली उपलब्ध करवाई जा रही है। और ऐसे में Arvind kejriwal कहीं ना कहीं अब फिर से ED को कटघरे में खड़ा करता नजर आ रहे हैं। इसी के साथ साथ केंद्र सरकार पर भी Arvind kejriwal ने करारा निशाना साधा है। Arvind kejriwal ने कहा है कि केंद्र सरकार तानाशाही पूर्वक शासन चला रही है और दिल्ली में किसी भी प्रकार का काम करने में अड़चने पैदा कर रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि Arvind kejriwal जो कि दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, उनका कहना है कि मुझे जेल जाना पड़े तो मैं जेल से भी सरकार चलाऊंगा। यानी कि आगामी वक्त में हो सकता है कि Arvind kejriwal अपना मुख्यमंत्री का पद उनकी पत्नी सुनीता kejriwal को सौंप सकते हैं। ऐसे में अब सवाल यही खड़ा हो जाता है कि क्या Arvind kejriwal अब ED के सवालों का सामना करेंगे या फिर एक बार फिर से अपना कोई जवाब देकर ED के सवालों से छुटकारा पा लेंगे, क्योंकि आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों में आम आदमी पार्टी यहां से अपनी तैयारियां मजबूत करने में लगी है और आने वाले वक्त में ED के खिलाफ एक बड़ी जो है वो यहाँ पर दिल्ली में आयोजन करने वाली है। और ऐसे में दिल्ली के लोगों के बीच अभियान चलाकर आम आदमी पार्टी अपनी साफ सुथरी छवि बनाने की कोशिश करने वाली है।